हेलो एब्रीवन कैसे हो आप सब तो गाईजा तारीक हो चुकी है 17 जून 2022 और हर रोज की तरह हमारे सामने आज भी IPL 2023 को लेकर सबी IPL टीमू के रिगार्डिंग आठ काफी बड़ी और इंपोर्टनेंट अपडेट्स निकल कर आई हैं अगर आप लोग प्रिकेट और IPL के बड़े फैंस हैं तो फिर आपको बिल्कुल भी स्किप नहीं करनी चाहिए लेकिन इससे पहले की मैं वीडियो स्टार्ट करूं अगर आप लोग हमारे चैनल को पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफि और BCCI ने क्लियर ली इस चीज़ को मेंशन कर दिया है कि आने वाले 5 सालू के लिए यानि कि 2023 से लेकर 2027 तक IPL के जो आक्षिन सोल्ड आउट हुए हैं वो 115.4 यानि कि करीब करीब 115 करोड रुपे में सेल आउट हुए हैं जिसका मतलब है अगर आप लोग इसको 5 से डिवा सारे राइट का तो उसमें PSL दो सालू के लिए 2.76 करोड रुपे पर मैच के हिसाब से गया था यानि कि सिर्फ 1.38 करोड यह है तो आप लोग क्लियर ली देख सकते हैं कि कितना जादा डिफरेंस है मतलब सिंपल वर्ड्स में जो IPL है वो PSL के कंपेरिजन में 23 कुना जाद रिवेन्यू के रिगार्डिंग दरहसल BCCI ने E-Auction तो कंडर्ट करवा ही दिया है और उससे आप लोगों को इतना तो अंदाजा लगी गया होगा कि लास सालू के कंपेरिजन में कितनी जादा इंकम बढ़ने वाली है ना सिर्फ BCCI की बल्कि सभी की सभी IPL टीम होगी और BCCI ने जो E-Auction कंडर्ट करवाया है उसके बाद उनके official statement के according जितनी भी IPL की टीम है यानि कि 10 की 10 IPL टीम है उनका revenue सीधा सीधा double हो जाएगा यानि कि अभी तक जितने भी जो पैसे advertisement वगरा से कमा रहे थे sponsors वगरा से कमा रहे थे वो सीधे सीधे इस IPL के बाद आप लोगों और ये निकल कर आ रही है भारत और सौथ अफरिका के बीच आज हमें चौथा T20 मुकाबला देखने को मिलने वाला है भारते टीम ने कमाल की वापसी की थी जहां पर 2-1 से अब भारते टीम पीछे चल रही है सीरीज में लेकिन भारते टीम ने जिस तरीके से आखरी भारते टीम को मुकाबला किसी भी हालत में जीतना ही पड़ेगा इस सीरीज को अगर वो चाहते हैं कि उनको सीरीज में आगे बने रहना है कॉमेंट करके आप लोग उताइए इस मुकाबले के लिए आप भारते टीम में क्या क्या चेंजिस देखना चाहोगी फिलाल हम चलत लिए जहां पर कोलकाता नाइट वैडर्स का जो ग्रूप है जो इनके ओनर से उन्होंने एक और टीम को पर्चेस कर लिया है इससे पहले अगर इनकी चार फ्रेंचाइज की बात की जाए तो कोलकाता नाइट वैडर्स जो कि इनकी आईपियल में खेलती है दूसरा वाट टीम इन्होंने पर्चेस कर लिया है और यह टीम है ट्रिंबागो नाइट वैडर्स ही इसका नाम है लेकिन यह विमेंस के लिए स्टार्ट हुई है जो कि सीपील विमेंस का स्टार्ट होते हुए हमें जल्दी देखने को मिलने वाला है तो इसके सांती कोलकाता नाइ हमने आपको कहा था कि आने वाले फ्यूचर में DCCI के प्लैंस हैं कि जो IPL के टीम हैं वो एक दूसरे के इस पास जाकर bilateral series टाइप के मुकाबले आपको खेलते वे देखने को मिलेंगी और अब इसमें एक और चीज़ का edition हो चुका है जहाँ पर IPL के टीमों को ये भी मौका द देखने को मिलेगी बाहर की जो countrys हैं जैसे कि England, Australia, New Zealand इनके अगेंस्ट और उनके घरू में चाकर ये bilateral series आप लोगों को खेलते वे देखने को मिलेंगे अब हला कि BCCI ने अपनी साइट से तो ये announcement कर दी है कि इस तरीके के मुकाबले हमें देखने को मिलेंगे लेकिन उनके जो cricket board हैं वो इस वारे में मानेंगे या फिर नहीं ये बात की बात है क्योंकि past में भी जब भी इस तरीके कि कुछ बात आईए उनके board के उपर तो उन्होंने अकसर ही IPL को negatively ही लिया है comment करके आप लोगों के हिसाब से अच्छा idea है कि आपको लगता है इसको implement किया जाना चाहिए फिलाल हम चलते हैं हमारे आज के दिन की छटी बड़ी update की तरफ और ये निकल कर आ रही है राहुल तिरवाटिया की तरफ से जहां पर रहुल तिरवाटिया गुजरा टाइटन्स के टीम में थे इससे पहले राजस्थान रोयल्स के टीम में भी miraculous performances इन्होंने दी थी और गुजरा टाइटन्स की साइट से भी बल्ले से इस बार काफी ज़्यादा कमाल किया था जिसके बाद इनको उमीद थी कि at least South Africa Series ना सही लेकिन Ireland Series में तो इनको चांस दिया जाएगा लेकिन ऐसा नहीं हो पाया जिसके बाद राहुल तिरपाथी ने अपने disappointment जो है वो व् लिए है और शयाद एक जो possible reason हो सकता है हमारे according तेवाटिया को टीम में शामिल ना करने का हो सकता है वो उनकी balling क्योंकि इनकी जो profile है वो एक allrounder की है as a batsman तो एक अमाल करते ही है no doubt काफी नोने मुकाबले जिता है लेकिन अगर आप लोग इनकी balling के stats देखेंगे इस year के त जलाल हम चलते हैं हमारे आज की दिन की साथ भी बड़ी अपडेट के regarding और गाईज यह निकलकर आ रही है सभी आईपियल टीमों के balance verse को लेकर past में भी हमने आपको बताया था कि BCCI इस बार अपनी जो 10 के 10 IPL टीम हैं उनके balance verse में और भी जादा increment करना चाहरी है जिससे की players और भी जादा पैसा कमा पाएं और इसके regarding BCCI ने अभी कुछ टाइम पहले ही जितने भी जो domestic circuit के players हैं उनकी salary बढ़ाई है तो obviously बात है IPL तो BCCI का favorite product है और ऐसे में इसके balance verse और players की salary बढ़ाने के लिए भी वो जरूर काम करने वाले हैं जिसका मतलब है balance verse जो कि already 90 करोड है जो कि बहुत ही जादा है इसको बढ़ा कर और भी जादा यानि कि even 95 करोड से भी उपर आप लोगों को BCCI push करते हुए देखने को मिलेगी इसका मतलब है कि players जो भी है वो और भी जादा महेंगे बिकेंगे और team है और भी जादा spend कर पाएंगी इन players के उपर फिलाल हम चलते कि आप भी IPL खेलने के लिए मत जाओ लेकिन अभी आपने उनकी इनिंग देखे होगी जो कि New Zealand के खिलाफ आई है मतलब यह एक ऐसी इनिंग है जिसको आप T20 मान सकते हो ऐसे तो कौन ही खेलता है टेस्ट में तो बैरिस्टो ने कहा कि इसलिए वो आई पेल खेलना चाहते ह is जो कि TAS क्रिकेट में भी है और जिस तरीके से उन्होंने इस TAS मुकाबले में बल्ले बाजी की थी उसके बाद यह चर्चा काफी जादा उठ रही थी कि इस तरीके कि स्टाइल जो T20 वाली स्टाइल है वो उन्होंने टेस्ट akit में बल्ले बाजी कि तो इसका क्रेडिट भी उन्होंने IPL को दिया कि वहां के जो टॉप नॉच गॉलर्स हैं और इसके साथ ही जो आपोजिशन्स होती हैं वो काफी ज्यादा स्ट्रॉंग होती हैं जिसके चलते ना चाहते हुए भले ही आप T20 मुकाबले खेल रहे हैं लेकिन इसके बावजूद आपकी टेस्ट की प आपकी जरुए रहे हैं पहुए हो गएगे हैं जिसके बावजाएं पहुए यूच बस्टेश्वार्स तवसे एकशिए कि भीचितु हैं और यूए डिए बावजुए यूठी हैं एकि आपकी नापकी बावजुए प्टुए इंसे पामेशन्स में आपकी पीजुए ऑ्